तो welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप C B S S C G D 2024 exam की तैयारी करें तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी के लिए दोस्तों इस क्लास में मैं लेकर आया हूं most important question SSC GD 2024 exam के लिए। जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे हैं कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिया गया है। और स्टूडेंट मैं आपसे बता दूं कि अगर आप सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लगाते हैं तो आप सभी को एक बेनिफिट मिल पाता है कि आप सभी को एक आइडियाज लग पाता है कि कैसे कैसे प्रश्न आप सभी के एग्जाम में बार बार रिपीटेड होए जा रहे हैं। तो ये क्लास आप सभी के लिए वन ऑफ द बेस्ट होने वाला है, तो ध्यान से इस क्लास को अटेंड कीजिएगा। स्टार्ट करते स्टूडेंट आज की इस क्लास को। आज के क्लास का जो फर्स्ट प्रश्न है आप सभी से पूछा जा रहा है कि विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है। ये क्वेश्चन आप सभी के 2023 के एग्जामों में पूछा गया प्रश्न है। ऑप्शन नंबर ए में नीदरलैंड, बी में संयुक्त राज्य अमेरिका, सी में भारत और डी में दक्षिणी अफ्रीका। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत का जो संविधान हो जाएगा सबसे लिखित लंबा संविधान है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर टू। दो नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि जुलाई 2022 में भारत से शिवसेना के लिए शिवसेना के लिए नेता को महाराष्ट्र से राज्यसभा का सदस्य चुना गया है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सं, आ, संजय राउत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर थ्री। प्रश्न नंबर थ्री आप सभी से पूछा गया है कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत में साक्षरता दर कितनी थी। 2011 की जनगणना की बात करें स्टूडेंट तो आप सभी के 100% एक से दो प्रश्न यहां से पूछा ही जाएगा, क्योंकि मैंने 10 साल पुराना प्रीवियस क्वेश्चन को भी सोल्व करवाया, जहां से कि मैंने पाया कि वहां पर जो 2011 की जनगणना की बात करें वहां से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन निकल के आप सभी के SSC GD exam में बार बार पूछा जा रहा है, तो ध्यान दीजिएगा इस टॉपिक पर। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में साक्षरता दर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा 88.23% हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर फोर। एंड प्रश्न नंबर फोर आप सभी से पूछा जा रहा है कि लोकसभा का कार्यकाल जब तक भंग न हो उसकी पहली बैठक की नियत तारीख से कितनी तक होती है। करें कि लोकसभा का कार्यकाल जब तक भंग न हो उसकी पहली बैठक की नियत तारीख से कितनी तक होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पांच वर्ष तक होती है। और फाइव इयर्स आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टैंड प्रश्न नंबर फाइव। फाइव नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस राजीव गांधी स्मृति पुरस्कार, इंदिरा प्रियदर्शनी सम्मान, रोटरी अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड मिले हैं, किसको ये पुरस्कार दिया गया है? तो फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए शुभना नारायण हो जाएंगी, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टैंड प्रश्न नंबर सिक्स। एंड सिक्स नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि स्वदेशी आंदोलन का लोगों पर सबसे अधिक प्रभाव किस क्षेत्र में पड़ा है? यानी कि जो स्वदेशी आंदोलन चला था उसमें से जो सबसे अधिक प्रभाव किस क्षेत्र में पड़ा है? तो राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का ऑप्शन नंबर बी, बंगाल के लोगों पर सबसे अधिक इसका प्रभाव देखने को मिला है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टैंड प्रश्न नंबर सेवन। एंड सेवन नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि बैंक सेवा, बैंक सेवा जो हो जाएगा प्राथमिक सेवा नहीं है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टैंड प्रश्न नंबर एट। एंड एट नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक क्रिकेटर नहीं है? ऐसा कौन सा व्यक्ति है इसमें से जो कि एक क्रिकेटर नहीं है? ऑप्शन नंबर ए में राहुल द्रविड़, बी में साइना नेहवाल, सी में जवागल श्रीनाथ एंड डी में है सचिन तेंदुलकर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा साइना नेहवाल, ये एक क्रिकेटर नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर नाइन। नाइन नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि इसका उपयोग मोरा, सॉरी मोरा नहीं होगा यहाँ पर, बोरा होगा, सॉरी बोरा, चटाई, रस्सी, सूत, कालीन और अन्य कलाकृति बनाने में प्रयोग किया जाता है। यह किस प्रकार की फसल की बात हो रही है? एंड यहाँ पर यह पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा फसल है जिससे कि हम लोग कालीन बना सकते हैं, रस्सी, चटाई, बोरा एंड सूत बना सकते हैं। तो वो जो फसल का जो नाम है राइट आंसर हो जाएगा जूट। जूट से ये सारे चीज़ हम लोग बना सकते हैं। ये भी प्रश्न आपसी के, आ, ये पिछले 2023 के जो एग्जाम अभी जो हुआ है उसमें पूछा गया प्रश्न है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं, दस नंबर प्रश्न आप सभी से किया जा रहा है कि कथकली के प्रमुख विषय हिंदू धर्म के निम्नलिखित में से किस पंथ से जुड़ा है?
दस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वैष्णववाद से जुड़ा है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं, इलेवन नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत में लागू की गई अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी है? भारत में लागू की गई अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी है? तो ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि अंतिम योजना हो जाएगी। अगला प्रश्न आप सभी का बारह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? दोस्तों अगर हम लोग बात करें स्टेडियम की तो आप सभी की एग्जामर 100 परसेंट एक प्रश्न आप सभी के एग्जाम में देता ही देता है कि कौन सा स्टेडियम कौन से शहर में स्थित हो जाता है। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से अटेंड कीजिएगा कि कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम की बात करें तो ये हो जाता है ग्वालियर में। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का तेरह नंबर, निम्नलिखित में से कौन एक पेशेवर टेबल टेनिस खिलाड़ी है? यानी कि वो पेशा से ही टेबल टेनिस का खिलाड़ी निम्नलिखित में से कौन है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा मनिका भत्रा बत्रा जो हो जाएँगे वो पेशे से टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर चौदह। चौदह नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यक वर्ग के हितों के संरक्षण से बात करता है, संरक्षण से संबंधित है, यानी कि जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं उनके हितों में कौन सा अनुच्छेद बात करता है। तो चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 29 जो है इससे संबंधित हो जाता है। आप सभी को मैं आप सभी को एक बात बता देना चाहता हूं कि आप सभी के अनुच्छेद से एक से दो प्रश्न जो है हंड्रेड परसेंट SSC GD के 2024 के एग्जाम में पूछा ही जाएगा। गारंटी के साथ में कर रहा हूं कि आप सभी को पूछा ही जाएगा, ध्यान दीजिएगा आप सभी। अगला प्रश्न आप सभी का पंद्रह नंबर पूछा जा रहा है कि मार्च 2022 में वन अनुसंधान संस्थान के निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसमें बात करें किसे नियुक्त किया गया है तो रेणु सिंह हो जाएंगी ऑप्शन नंबर डी। आप सभी के option number D is right answer हो जाए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सोलह का, भारत का वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करता है? तो भारत का वित्त आयोग की बात करें स्टूडेंट के अपना जो रिपोर्ट है वो किसको प्रस्तुत करता है? तो जो 16 का जो राइट आंसर हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति, वही राष्ट्रपति जिसका जो कार्यकाल होता है स्टूडेंट आप सभी को, और इससे बनने के लिए बात करें आपसे बताइएगा कि इससे बनने के 35 इयर्स ओल्ड होना चाहिए आप सभी को, ठीक है ना। और आपसे इस कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि भारत का सबसे जो प्रथम पुरुष होता है वो कौन होता है और राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। सत्रह नंबर प्रश्न आप सभी से देखिए, फिर ये 2011 की जनगणना से प्रश्न आपसे के SSC GD exam में पूछा गया है।
कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का लिंगानुपात सबसे कम है, यानी सबसे जो लिंगानुपात सबसे जो कम था 2011 की जनगणना की बात करें, और जनगणना जो होता है हर 10 साल 10 वर्ष पर जनगणना किया जाता है, ठीक है ना। 17 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हरियाणा हो जाएगा। अगला प्रश्न 18 नंबर कि एम एस स्वामीनाथन पेशे से एक क्या है, तो एम एस स्वामीनाथन को कौन नहीं जानता है, ठीक है, तो ये पेशे से एक वैज्ञानिक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर 19। 19 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि किस वंश के शासन ने नौ सौ निन्यानवे में कंदारिया महादेव मंदिर का निर्माण करवाया था। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 19 का ऑप्शन नंबर ए यानी कि चंदेल हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 20 नंबर क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। 20 नंबर पूछा जा रहा है कि 2022 में भारत के चौंतीसवें विदेश सचिव के रूप में कौन कार्यरत है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 20 नंबर का option number B Vinay Mohan Kwatra ji हो जाएंगे। अगला प्रश्न आप सभी का 21 नंबर कि मेजर ध्यानचंद का जन्म भारत के निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ है। वही मेजर ध्यानचंद है जिन्हें हॉकी के जादूगर के नाम से भी जाना जाता है। 21 का हो जाएगा सी यानी कि इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ था। अगला प्रश्न आपसे का 22 नंबर की चारू जी आ, सीजा माथुर को निम्न में से किस नृत्य का पर्याय माना जाता है। 22 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मणिपुरी हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टैंड प्रश्न नंबर है आपसे 23 नंबर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से मिजोरम का लोक नृत्य क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यहाँ से ऐसे प्रश्न और आप सभी के लिए लिए गए हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि गरबा नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का है। तो आप सभी को पता है कि गरबा जो हो जाता है गुजरात का होता है, पंजाब का एक भांगड़ा होता है और एक गिद्दा भी होता है। राजस्थान का आप सभी को पता है कि राजस्थान का केरल का जो हो जाता है दोस्तों आपसे बता दूं कि केरल का हो जाता है कथकली, ठीक है ना। अगला प्रश्न है आपसे 25 नंबर पूछा जा रहा है कि बिस्मिल्लाह खां निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है। ऐसे प्रश्न आपसे के एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन व्यक्ति किस चीज़ से संबंधित है, तो ये हो जाते हैं सहनाई वादक से। तो आज के क्लास यहीं तक एंड होता है स्टूडेंट। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। क्लास अच्छा लगा तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thanks for watching my video.